अगर आपको बहुत ज़दा कफ है, कोल्ड हो रहा है, आपको आपका बुखार उतरने का नामी नहीं ले रहा, वाइरल बहुत ज़्यादा आपको हो रहा है, तो आपको गवराने की जूरती है, दो फॉर्मूलाज आज शेयर करूंगी, जो बहुत ही बहतरीन हो सकते हैं आप हाई आपके साथ कुछ फॉर्मूलाज शेयर करूंगी, कफ, कोल्ड और वाइरल फीवर को ट्रेट करने के लिए, जैसे जैसे व्यादर चेंज होता है, तो व्यादर चेंजिंग एफेक्ट इंसान को जुरूर जुरूर सफर करने पड़ती है, और स्पेशली उन लोगों को जल्दी यह प्रॉब्लम हो दे है, जिनकी इम्मीनिटी भी होती है, तो जो मैं फॉर्मूलाज शेयर करने वाली हूँ, एक तो आपके कफ, कॉल्ड और फीवर को ट्रेट करेंगे, साथ साथ आपकी इम्मीनिटी को भी स्ट्रॉक बनाने वाले है, तो चलो बढ़ती हैं वी यह बहुत अच्छा है, नेक्स्ट मुलेठी ले रही हूँ मैं, लिकॉराइस पाउडर भी बोलते हैं, इसको लिकॉराइस टिक ले रही हूँ मैं, एक्चली यह रूट है, आपके पास पाउडर अवेलेबल है तो ले लीजिए, मोटी इलाइची जो बड़ी इलाइची हो जो मुलेठी थी, उसको मैंने तोड़के, यह इस टुकड़े को तोड़के मैंने जो है ना, इससे हाफ क्वांटिटी में लिया है, और जो सिन्मन है, उसका छोड़ा सा टुकड़ा लिया है, और साथ में जो है, एक मोटी लाइच लेनी है, तो एक कप पानी जो है, गैस प जो मीडियूम फ्लेम पर इसको अच्छे से पकने लेना है, जब इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी रड्यूस हो जाए, तो गैसा बंद कर दीजेगा, और इसको एक कप के अंदर स्ट्रेंड कर लीजेगा, यह फोर्मूला आपके लिए बहुँ ज्यादा उंदा है, इस फोर मूले को बनाने के लिए हमें चाहिए अद्रक यनिकी जिंजर, जिंजर जो है ना यह पुराने से पुराने बुखार को ठीक करने के लिए कफ को ठीक करने के लिए बैनिफिशल माना जाता है, तो आपने एक छोटा सा टुकड़ा अद्रक का ले लेना है, जिंजर का और उस और इसको एक उबाल आए तो उसके बाद आपने इसके अंदर थोड़ा सा गुड मिला देना है गुड जो है ना इस formula का बहुत ही main ingredient है गुड पुरानी से परानी कफ को बाहर निकालता है आपको आपके अंदर जो है ना जितनी भी मतलब वाइरल की वज़े से weakness हारी है blood कम होने लगा है वो सारी problems को treat करता है बहुत ही अच्छा और tasty भी रहता है यह बच्चों को भी आप दे सकते हो ताकि उनको अंदर से अच्छे से जो है ना treatment मिले और उनको कोई दिक्कत भी ना हो क्योंकि गुड़ है टेस्ट भी बढ़ा रहा है तो आपने इसको तब तक पकाना है जब तक गुड़ जो है अच्छे से में मैल्ट ना हो जाए और color change हो जाएगा इसका पूरा दो से तीन मिन्ट के अंदर ये काड़ा बन कर तयार हो जाएगा आप देख सकते हो गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है ब्लैक सा color आ गया इस काड़े का तो गैस बन कर दीजिए और इसको strain कर लीजिए आपने इस formula को भी जो है ना दिन में दो बार follow करना है आपको cup cold fever है regular सा हो रहा है दो दिन में दो बार तो आपने half cup के quantity में इसको लेना ही है ठीक है एक cup पानी से देखो half cup रह गया था तब जाके formula तयार होता है तो इस तरीके से ये दो formula मैंने आपके साथ share किये हैं दोनों में से कोई भी formula आप अपनी मरजे से follow कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है comfortable लगता है आप इसमें ये formula जो दोनों मैंने आपको बताए हैं ये आप बड़ो को बच्चों को बुड़ो को किसी को भी दे सकते हो इसका वोई side effect नहीं है बस आप इसको 5-6 दिन continuously लीजे आपकी immunity भी मजबूत होगी आप बिलकुर strong feel करोगे So guys I hope आपको ये वीडियो बहुत informative लगी होगी viral fever को trade करने के लिए cuff cold को ठीक करने के लिए इन में से कोई भी formula follow कर लीजेगा आपको बहुत अच्छा result मिलेगा वीडियो पसंद आए तो please वीडियो को like तीजिए comment कीजिए वीडियो पर जादस जादा और social media पर इस वीडियो को share कीजिए मिलूंगी आपको another fantastic informative वीडियो के साथ तब तक लिए take care and bye